सभी दोस्तों का नमस्कार, मैं हूं S.K Bhatti, एक बार फिर से आपके अपने channel education and job पर आपका स्वागत है। जी हां दोस्तों, आज वीडियो में आपको बताने वाले हैं, जैसे कि आप सभी को पता है, धारा 134A जो हरियाणा सरकार द्वारा समाप्त कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत गरीब परिवार के बच्चों के अच्छे निजी स्कूलों में एडमिशन होते थे और अब उसको बंद करके सरकार द्वारा RTE यानी बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के सेक्शन बारह एक सी के अंतर्गत अब एडमिशन के लिए हरी झंडी दिखा दी गई है। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खुशखबरी। ये देखिए दोस्तों, चार चार दो हज़ार बाईस यानी कल शाम का ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन है जो हरियाणा सरकार द्वारा जिसे हरी झंडी दे दी गई है। जी हाँ दोस्तों, निःशुल्क व अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में कक्षा एक या इससे पूर्व की कक्षा जहाँ कहीं लागू हो, विद्यालय के आसपास अलाभप्रद व आर्थिक रूप से दुर्लभ वर्ग के बच्चों को दाखिला दिया जाना है, जिसके संबंध में आपको दाखिला प्रक्रिया शुरू करने की गाइडलाइन आवश्यक कार्रवाई हेतु भेजी जाती हैं। गाइडलाइन अनुसार सभी मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में समय सारणी अनुसार दाखिले करवाने सुनिश्चित किए जाएं तथा की गई कार्रवाई से निदेशालय को समय समय पर अवगत करवाया जाए। जी हाँ दोस्तों, गाइडलाइंस जो हैं आ चुकी हैं, अभी इसके बारे में आपको डिटेल से बताने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों, सरकार की है फिर से एक अच्छा कदम ताकि बच्चों का एडमिशन हो सके। ये देखिए दोस्तों, उनकी जो गाइडलाइंस है वो दे दी गई हैं। उन्होंने बताया कि 2022-23 के सत्र के लिए जो दाखिला किया जाना है वो जो गरीब परिवार के बच्चे हैं उनका ही है एडमिशन करवाया जाना है। और समय सारणी कुछ इस प्रकार है। आर्थिक रूप से दुर्लभ कमज़ोर वर्ग के बालकों द्वारा मान्यता प्राप्त विद्यालयों में आवेदन करने की तिथि जो है सोलह चार दो हज़ार बाईस। जी हाँ दोस्तों, सोलह अप्रैल 2022 से जो admission start होने जा रहे हैं और आवेदन जमा करने की जो अंतिम तिथि है वो 25 अप्रैल रहेगी। और जैसे एक सौ चौंतीस ए में लॉटरी ड्रा सिस्टम था, ऐसे ही इसी के अंदर भी है और उनतीस अप्रैल को यह ड्रा निकलेगा और बच्चों के जो दाखिले की अंतिम तिथि होगी वह 5 मई 2022 रहेगी। बालकों द्वारा दाखिला न लेने पर आरक्षित सीटों पर प्रतीक्षा सूची से बालकों का दाखिला देने की तिथि। जी हाँ दोस्तों, अगर पहली लिस्ट से कोई बच्चा एडमिशन नहीं लेता है और सीट खाली रह जाती है तो 10 मई से 14 मई तक उसके लिए आवेदन किया जाएगा। दाखिले के संबंध में आगे कुछ इंपॉर्टेंट जो गाइडलाइंस दी हुई हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। सभी मान्यता प्राप्त निजी विद्यालय यह सुनिश्चित करेंगे कि कक्षा एक या इससे पूर्व की कक्षा जहाँ कहीं लागू हो कि कुल सीटों पर कम से कम 25% की सीमा तक अलाभप्रद व आर्थिक रूप से दुर्लभ कमज़ोर वर्ग से संबंध रखने वाले बालकों के लिए आरक्षित रखी जाए। जी हाँ दोस्तों, पहले एक सौ चौंतीस ए के तहत यह दस प्रतिशत थी और बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के तहत यह पच्चीस प्रतिशत सीटें रखी गई हैं। अलाभप्रद यानी कमज़ोर वर्ग के जो बच्चे हैं उनकी कुछ इस प्रकार श्रेणियां रखी गई हैं।
जिसमें अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के बच्चे, निशक्त बालक। और उन्होंने आगे बताया कि आर्थिक रूप से दुर्लभ वर्ग से संबंधित बालकों के अभिभावकों और माता पिता की वार्षिक आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये अथवा उससे कम हो। जी हाँ दोस्तों, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम वार्षिक आय वाले परिवार के बच्चों को ही इसमें एडमिशन दिया जाएगा और आय परिवार पहचान पत्र से ही उसकी पुष्टि की जाएगी। और उन्होंने आगे बताया कि अलाभप्रद समूह के बालकों के अभिभावकों की आय प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है। आर्थिक रूप से दुर्लभ वर्ग के अभिभावकों का आय प्रमाण पत्र पिछले वर्ष का ऑब्लिक नवीनतम पाया जाना अनिवार्य है, जैसे कि वर्ष 2022-23 के लिए मार्च 2022 का आय प्रमाण पत्र होना आवश्यक है या परिवार पहचान पत्र में अगर वार्षिक आय सत्यापित एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है तो वह मान्य होगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें बताया गया है कि जो केवल ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के बच्चे हैं उनका ही आय प्रमाण पत्र मांगा जाएगा, किसी अन्य का नहीं। और आय प्रमाण पत्र जो है लेटेस्ट होना चाहिए मार्च 2022 का, तथा उसकी पहचान जो है फैमिली आईडी यानी परिवार पहचान पत्र से भी की जा सकती है। और दाखिले की कुछ समय सीमा इस प्रकार रखी गई है, जिसमें बताया गया कि प्रवेश सत्र की कक्षाओं में आर्थिक रूप से दुर्लभ वर्ग के प्रवेश के लिए पात्र आयु सीमा pre school, nursery, pre primary, KG और प्रथम कक्षा में निम्नानुसार हैं। उन्होंने बताया कि प्री स्कूल ओब्लिक नर्सरी में तीन से पाँच तक होनी चाहिए और यह आयु सीमा जो है इकतीस मार्च 2022 तक से निर्धारित की जाएगी। और प्री प्राइमरी ओब्लिक केजी के लिए चार से छः वर्ष, कक्षा प्रथम के लिए पाँच से सात वर्ष का बच्चा होना चाहिए। उन्होंने आगे बताया कि प्रवेश सत्र की कक्षाएँ निःशक्त वर्ग के बालकों के प्रवेश के लिए जो पात्र आयु सीमा है वो कुछ इस प्रकार है। उसमें प्री नर्सरी के लिए तीन से नौ वर्ष, प्री प्राइमरी और केजी के लिए चार से नौ वर्ष और कक्षा प्रथम के लिए जो है पाँच से नौ वर्ष रखी गई है। और माता पिता ओब्लिक अभिभावक द्वारा आवासीय पता व विद्यालय से आवासीय दूरी को स्पष्ट रूप से दर्शाया जाएगा कि उनका आवासीय क्षेत्र विद्यालय से जीरो से एक किलोमीटर की दूरी के अंदर अंदर है या नहीं है। यदि विद्यालय में प्रवेश के लिए आवेदकों की संख्या कमजोर वर्गों तथा अलाभप्रद ग्रुपों से संबंधित बालकों की आरक्षित सीटों की संख्या से अधिक है तो प्रवेश ड्रा ऑफ लॉट्स द्वारा किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर संख्या कम रहती है तो उनका एडमिशन हो जाएगा वैसे ही, और अगर नहीं होती है तो उसके बाद फिर ड्रा सिस्टम अपनाया जाएगा। और उन्होंने आगे बताया कि कोई भी स्कूल या व्यक्ति बच्चे को प्रवेश देते समय रकम, दान, योगदान या भुगतान राशि नहीं लेगा। कोई भी स्कूल या व्यक्ति जो इस प्रावधान का उल्लंघन करता है, रकम, दान, योगदान व भुगतान राशि प्राप्त करता है तो यह दंडनीय अपराध होगा और शुल्क के दस गुना तक उसको जुर्माना भुगतना पड़ेगा।
एक मॉनिटरिंग सेल, खंड शिक्षा स्तर पर खंड शिक्षा अधिकारी की अध्यक्षता में एक मॉनिटरिंग सेल का गठन किया जाएगा, जो कि कमज़ोर वर्ग और अलाभप्रद ग्रुपों से संबंधित बालकों के स्कूलों में आवेदन संबंधी प्रश्नों और शिकायतों का निवारण करेंगे और स्कूल वाइज ड्रा के माध्यम से चयनित सफल छात्रों के प्रवेश को सुनिश्चित करेंगे। और तो ये थे कुछ दिशा निर्देश और इसमें लगभग आपके सभी सवालों का जवाब इसी के अंदर लिखा गया है। और दोस्तों, अगर आपकी इसी प्रकार कोई क्यूरी है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका तुरंत जवाब देने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों, इस प्रकार की आगे बड़े बड़े अपडेट्स पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।